पूर्व प्रधानमंत्री और बीजेपी लीडर अटल बिहारी वाजपई अपने भाशण देने की शैली के लिए जग विख्यात हैं। देश की आजादी के पचास साल पूरे होने के दौरान अटल ने ऐसा स्पीच दिया जो ना केवल तब प्रासंगिक था बलकि आज भी प्रासंगिक है आप फिस सुनिये अटल का ये ओजस्वी भाशन कि भारती जनतापाटी को व्यापक जनसमर्थन प्राप्त नहीं है का समर्थने जो जो काउडित जिससे खा जाता है उसको श को इस तरह से तरह से सदर्वन में उल्लखित करना किस क्षएतर की आप बात कर रहे है कि हरी अदरें हम हर्याना चाह्ते ह doable हम्ने कर लाट में कि करनाटक में हैं हिम समर्थन प्राप्त किया है और यह ठीक है कि ररन म और तामिल नाडू में हम उतने शक्तिशाली नहीं हैं, मगर हमारा संगठन है, पश्रिक बंगाल में भी हमें 10% से थोड़ा कम वोट मिला हुआ है, अगर आप वोट की बात करते हैं, तो फिर 10% वोट की बात करिए, एक इस सदन में एक एक ज़क्तिय की पार्टियां, एक एक व्यक्तिय की पार्टियां, और वो हमारे साथ, हमारे खिलाब जमगठ करके, हमें हटाने का प्रियास करने का पूरा धिकार हैं, बगर है वो एक, एक व्यक्तिय की पार्टियां, एक जलो रहें और चलो एकना अपने चुनावक शेटर से और दिल्ली में आकर हो जाओ इखटे रहे किसलिए इखटे हो जाओ देश के भले के लिए वागत है हम भी अपने घंक से देश की सेवा कर रहे हैं और अगर हम देश वक्त न होते और अगर हम निस्वार चुभाव से राजनीत में अपना इस्थान बनाने का प्रयास न करते और हमारे इन प्रयासों के पीसे 40 साल की साधना है यह कोई आकस्मिक जनादेश नहीं है यह कोई चमचकार नहीं हुआ है हमने मैनत कि हम लोगों में गए हैं हमने संगर्ष किया है पार्टी 355 दिन चलने वाली पार्टी है यह कोई चुनाव में कुकर मुक्चे की तरह से खड़ी होने वाली पार्टी है और आज हमें आज हमें अकारन कटगरे में खड़ा किया जा रहा है क्योंकि हम थोड़ी से थोड़ी ज़्यादा सीटे नहीं लिख सेके हमान कि हमारी कमजोरी है हमें बहुमत में लग चाहिए राश्टर पती ने हमें आउसर दिया हमने उसका लाब उठाने की कोशिश किया हमें सफलता नहीं विली वो अलग बात है लेकिन हम फिर भी सदन में सबसे बड़े विरोधी दल के रूप में बैठेंगे और आपको हमारा सईयोग लेकर सदन चलाना पड़ेगा इस बात तो मत भीए बगर सदन चलाने में और ठीक तरह से चलाने में हम आपको पूरा सहयोग देंगे या आपको आश्वासम देना चाहते हैं बगर सरकार आप कैसी बनाएंगे वो सरकार किस कारिकम पर बनेगी वो सरकार कैसी चलेगी मैं नहीं जाना लेकिन जहां तक जलितों का सवाल है शिडूल कास के टोटल मेंबर्स है 77 और उनमें से 29 मेंबर्स बीजे पी के तेने गए CPIM, CPIM के 5 मेंबर है CPI 1 मेंबर है कॉंग्रेस 15 मेंबर है जनतादर साथ मेंबर है और सबसे जादा हमारे मेंबर है एस्टेसी में भी शिडूल ट्राइब में भी टोटल नमबर ओप सीट इस 41 बीजे पी 11 हमारा जनाधार नहीं है हमें लोगों का व्यापक समर्थन प्राप्त नहीं है अगर आप हमें हमें हमारे हमें छोड़कर सत्ता बनाना चाहते हैं और आप समझते हैं कि वो सरकार टिकाओ होगी मुझे तो उसके टिकने के लक्षण नहीं दिकाई देगें पहले तो पहले तो उसका जन्म लेना कठेने जन्म लेने के बाद जीवित लेना कठेने और ये सरकार अंतर विरोधों में घिरी हुई देश का कितना लाप कर सकेगी ये प्रश्ण वाचत चिन्न है हर बात के लिए आपको कॉंग्रिस के पास दोड़ना पड़ेगा और जब आप उन पर निर्बर हो जाएंगे अभी तो मैं नहीं जानता है पहले चर्चा हुई थी कुछ शर्चे लगाई जा रहे हैं फिर चर्चा हुई कि कॉडिनेट कॉडिनेटिंग कमेटी बनाना पड़ेगी फ्लौर पर भी हम लोग कॉडिनेशन करते हैं उसके बिना तो सदर नहीं चलता है आप सारा देश चलाना चाहते हैं बड़ी अच्छी बात है हमारी शुमकाम नायाब के साथ है हम अपने देश के देश की सेवा के कारी में जुटे रहेंगे हम संख्याबल के सामने सर चुकाते हैं और आपको विश्वास दिलाते हैं जो कारी हमें अपने हाथ में लिया है वो जब तक राश्टी उद्देश पूरा नहीं कर लेगे तब तक विश्राम से नहीं बैठेंगे तब तक आराम से नहीं बैठेंगे मैं अपना चाटपत्र राश्टपती महोदय को देने जा रहा हूँ अटल बिहारी वाजपाई की ये स्पीच तब तो सीख देने वाली थी ही बलकि आज की सरकारों को भी इससे सीख लेनी चाहिए